अगर आपका NEET Score 150 से लेकर 400 तक आ रहा है तो ये बात तो सबको क्लियर होती है कि गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलने वाला है। इसके बाद पेरेंट्स और स्टूडेंट्स का सिर्फ एक ही कॉल होता है। बार बार हमारे काउंसलर्स के पास एक ही कॉल आता है, सर 50 लाख 50 लाख 50 लाख वाले Medical College जिनका बजट 50 लाख हो वो कॉलेज बताइए प्राइवेट Medical College में। हम लोगों ने एक स्पेशल प्राइवेट चैट कम्युनिटी बनाई हुई है, कम्युनिटी जो कि WhatsApp Community है, जिसमें आपके नंबर्स किसी के साथ भी शेयर नहीं होते हैं। उसका लिंक मैं नीचे पिन कर रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में। उस लिंक को अगर आप क्लिक कर देते हैं और आप व्हाट्सएप के हमारी उस कम्युनिटी में जुड़ जाते हैं तो आपको कंटिन्यूअस अपडेट्स मिलते रहेंगे neet से रिलेटेड सभी तरह के, जिसमें कोई भी नया नोटिफिकेशन आ रहा है, कोई फॉर्म फिलिंग हो रही है, या किसी कॉलेज में कोई नया अपडेट आया है, और यहाँ तक कि चॉइस फिलिंग के एक्सपर्ट गाइडेंसेस, वीडियो अपडेट्स सब आपको वहाँ पे मिलते रहेंगे। इसलिए ये ऑप्शन आप भूल मत जाइएगा। नीचे व्हाट्सएप का जो कम्युनिटी लिंक है वो मैं डाल रहा हूँ, इसको तुरंत अभी जाकर कनेक्ट करें और हमारे साथ जुड़े रहें, जिससे कि सभी तरह के अपडेटेड वीडियोस और डिटेल्स आपको मिल सके। अब यहाँ दो स्थिति होती है। एक, साउथ से बहुत सारे कॉल्स आते हैं आपके पास, हम आपको 40 लाख रुपए Medical College दिला देंगे, हम आपको 50 लाख रुपए Medical College दिला देंगे, टोटल बजट आपको 50 लाख आएगा। सावधान रहिएगा ऐसे लोगों से, आपके साथ चीटिंग हो सकती है। आज के इस वीडियो में जेन्युइनली 50 लाख रुपए के बजट में सिर्फ 150 से लेकर 400 के NEET Score में कौन कौन से कॉलेज मिल सकते हैं आपको, वो बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो जानते हैं 48 से लेकर 56 लाख फीस वाले प्राइवेट Medical Colleges. जुड़े रहिए। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको मिल सकते हैं। आपको UNISYS GLOBAL के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे मिलेगी सारी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। तो चलिए जानते हैं वो कौन से प्राइवेट Medical Colleges हैं जो आपको फीस मिलेगी 48 लाख से लेकर 56 के बीच में। और यहाँ पर आप NEET Score 150 से लेकर 400 NEET Score के बीच में भी अप्लाई कर सकते हैं, आपको कॉलेज मिल सकता है। लेकिन इसके बीच में कुछ खास बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी होगी। किस समय पर अप्लाई करना है, किस तरह से काउंसलिंग के लिए अप्लाई करना है। यहाँ पर अगर आपने गलतियां की तो आपसे चूक हो जाएगी और यहाँ पर आपको ज़रूरत पड़ेगी सपोर्ट की। अगर आपको किसी भी तरह की सपोर्ट की ज़रूरत है तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में नंबर से आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं वो कौन-कौन से कॉलेजेस। ऑफ कोर्स इस कॉलेज की लिस्ट में मैंने एक वीडियो बनाया था छत्तीसगढ़ के ऊपर के लिए, वो पूरा वीडियो मैंने इस लिंक पर डाल दिया, आप देख सकते हैं। लेकिन आज मैं बताने वाला हूं यूपी के वो प्राइवेट Medical Colleges जो आपके बजट में आ सकते हैं, यानी 50 लाख वाले प्राइवेट Medical Colleges. इस वीडियो में जो मैं बताने जा रहा हूं वो प्राइवेट Medical College की ट्यूशन फीस बता रहा हूं। उसके अलावा हॉस्टल और कई तरह के हिडन एक्सपेंसेस हैं, उसके लिए एक डिटेल्ड वीडियो मैं बनाने जा रहा हूं, वो भी आप चैनल पर देखते रहिएगा। चलिए जानते हैं सबसे पहले चार प्राइवेट Medical Colleges, और ये कॉलेजेस हैं Saraswati institute of medical sciences Hapur, ये 150 सीट्स वाला कॉलेज है।
इसके बाद KD medical college and research centre Mathura, Rama medical college and hospital and research centre Kanpur और Mayo institute of medical sciences Barabanki. इन सभी कॉलेजेस के अंदर 150 सीट्स हैं और जनरली हॉस्टल की फीसेस 1,50,000 है, जो कि यूपी गवर्नमेंट ने फिक्स की हुई है, लेकिन उसके पीछे हिडन चार्जेस भी हैं। डिटेल जानने के लिए आप हमें पिंग कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, या फिर आप हमारे नंबर्स पे जो डिस्क्रिप्शन में दिए हैं उनसे संपर्क कर सकते हैं। अगले चार प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं जो इससे भी लो स्कोर पे मिल सकते हैं और बजट लगभग यही है। वो कॉलेजेस हैं Rajshri medical research institute Bareilly, GS medical college Hapur, Prasad institute of medical sciences Lucknow और NCR institute of medical sciences Meerut. इन सभी कॉलेजेस में भी 150 सीट्स हैं हर एक कॉलेज में। और इसके बाद लिस्ट में आगे कॉलेजेस आते हैं जो और भी कम NEET Score पे आपको मिल सकते हैं, वो है Shri Venkateshwara institute of medical science Amroha, Saraswati medical college Unnao, Varunarjun medical college Saharanpur और Narayana medical college and hospital Kanpur. इसके बाद कुछ कॉलेजेस में माइनॉरिटी का बेनिफिट मिलता है, किसी कॉलेज के अंदर हिडन चार्जेस हैं, किसी की फीस कम दिख रही है लेकिन वो फीस एक्चुअल में आपको ज़्यादा पड़ती है। वो सब क्या डिटेल्स हैं अगर आप ये भी जानना चाहते हैं, और इसके साथ आप ये भी जानना चाहते हैं कि कितने नंबर पे कौन सा कॉलेज मिल पाएगा स्पेसिफिकली, एक ही वीडियो में सब कुछ बताना पॉसिबल नहीं है। उसके लिए मैं एक पूरा अलग से एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ, डिटेल्ड वीडियो, जिसमें मैं आपको फीस भी बताऊंगा, कितने रैंक तक आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा ये भी बताऊंगा, जो बच गए हैं कॉलेजेस उन कॉलेजेस में कितने स्कोर पे आपको मिलेगा ये भी बताऊंगा। इन सब चीज़ों को जानते रहने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिसके आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज जो हमने बताया है डिटेल, इसमें से किसी भी चीज़ से रिलेटेड आपको कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट्स में टाइप करके या फिर कॉल करके आप हमसे जान सकते हैं। ये सारे कॉलेजेस आपको मिल सकते हैं मिनिमम स्कोर से लेकर 400 तक के स्कोर के बीच में, अगर आप सही सीक्वेंसिंग और सही तरीके का कॉलेज सिलेक्शन प्रोसीजर फॉलो करते हैं तो आपको डेफिनेटली कॉलेज मिल जाएगा। इसके अलावा ज़्यादा ऑप्शंस इंडिया में नहीं है। अगर आपने ज़रा सी भी चूक की गलती हो गई तो सारे ऑप्शंस आप मिस कर देंगे, एक साल वेस्ट होगा। इसलिए ऐसी गलती ना हो तो एक्सपर्ट ओपिनियन और एक्सपर्ट गाइडेंस लेना हमेशा सजेस्टेड रहता है। चलिए जल्दी ही मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक खुश रहिए। Good bye and thank you.